Hello friends, welcome back to my channel तो जैसे कि हम जानते हैं glass colors जो हम glass में use करते हैं या फिर glass bottle में या जो frame में जो glass लगवा होता है उस glass में हम जो ये colors करते हैं तो इस बार मैं कुछ अलग लेके आया हूँ इस बार हम use करेंगे mica sheet में जैसे कि आपने PHP sheet में भी आपने use करेंगे जो transparent sheet आती है उसमें भी आपने glass colors use करेंगे तो इस बार में कुछ अलग कर रहा हूँ ये जो आती है mica sheet होती है जैसे आप counter में देखते है counter में या almira में लगवी होती है ये वो वाली mica sheet हुई glossy में है ये glossy surface में है तो जैसे हम glass colors use करते हैं फ्रेम में जो फ्रेम की जो glass आते हैं उसमें करते हैं तो हमें उसमें background में भी हमें कुछ ना कुछ लगाना पड़ता है चाहे silver background या white background तो इस बार हम mica में use करेंगे तो mica में कोई background की जरूत नहीं है इसमें direct आप 3D outliner से जो ये 3D outliner मैंने आप दिखा रखें उससे आप outline बनाके आप glass colors fill कर सकते हैं तो इसमें कोई भी glass colors अगर आप use कर रहे हैं तो उसमें आपको glossy surface में ही आप use कर सकते हैं चैसे चाहे माई का हो या glass हो या कोई भी glossy अगर आप चीज है और क्या look इसका निगल के आता है तो वही चीज मैं try कर रहा हूँ तो सबसे पहले आपको इसमें pencil से draw कर लेना है जो भी आप इसमें बनाना चाहते हैं उससे आप पहले pencil से draw कर लीजे तो जैसे मुझे इसमें flowers प्लावर्स बनाने हैं तो मैं पहले इसमें फ्लावर ड्रॉ कर लोंगा और जैसे माइक में हम पैंसिल यूज करते हैं अगर आप से कुछ ब्लेक आउटलाइन से ही लोग प्रॉपर तरीकी से ब्लेक आउटलाइन बनाते हैं जैसे मैंने और वीडियो में भी बनाई थी कि ब्लेक आउटलाइन आप पूरा बना सकते हैं उसके बाद आप इसमें ग्लास क्लर्स फिल्ड कर सकते हैं लेकिन इस पार मैं थोड़ सा जो आता है यह देखिए glitter gold उसका use करूँगा यलो वाली जगे पे तो देखिए कुछ इस तरह किसे मैं 3D outline भी अलालग color के साब से change करके बनाता हूँ सबसे पहले मैं blue से बना लेता हूँ जैसे मैंने blue से बनाया है outline मैं कुछ आपको पहले इसमें दिखा देता हूँ जैसे लीव बनानी है इस तरह किसे आप green से green लीव बना सकते है अब red color में दिखाता हूँ आपको जैसे मुझे इसमें red color फिल करना है तो मैंने red outline से use कर लिया है अब yellow के लिए मैं cold color के use करूँगा तो इसी तरीके से हमें सब मैं इस तरीके से 3D outline फिल कर लेनी है उसके बाद ही हम glass colors का use करेंगे जैब यह dry हो जाएंगे तो पहले मैं इसमें फिल कर लेता हूँ फ्रेंड्स देखिए मैंने कुछ इस तरीके से 3D outline फिल कर लिया है तो अब यह dry नहीं हुआ है कम से कम 2 या 3 गंटे में यह dry होगा देखिए अब यह पूरा dry हो चुका है अब इसमें हमें glass colors फिल करने है जैसे मैंने blue बना है तो blue के अंदर blue हो जाएगा yellow के अंदर yellow red के अंदर red इस तरीके से आपको इसके अंदर fill करने हैं कि देखिए जिससे इसमें bubbles आ जाते हैं तो bubbles के लिए आपको एक sticks अपने पास रखनी है वह भी देखिए इस तरीकी स्टिक हो या कोई pin हो उससे आप इस bubble को हटा सकते हैं यह देखिए इस तरीके से bubbles हट जाएगा और यह stick क्या कोई भी पेन हो तो blending यह भी काम आती है blending किस तरीके से करनी है वो भी में आपको बता देता हूं इसे देखिए मैंने लीव बनाई यह उसमें हलक किसी यल्लो कलर में मैं टिप कर ले रहा हूं कि देखिए और इस तरीके से आप हलकल करना पिन चलाईए तो उससे आप blend कर सकते हैं वबिल्स को भी निकाल लेना है झाल करें प्रणेज कर दो दो भी मैं आपको बादिए झाल कर दो कर दो तो उसमें है यह रहा हूं झाल कर दो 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 प्रूश कर दो दो झाल झाल देखे फ्रेंड्स अब कुछ इस तरह की से लुक आ गया है तो आप देखे इस तरह की से माइके में भी बना सकते हैं आपको कोई बैग्राउंड की जुदत नहीं पड़ेगी इसमें बैग्राउंड आप कोई माइका कर ले सकते हैं वाइड ले सकते हैं जैसा भी आप चाहें उस तरीके के माइका का color ले सकते हैं तो देखिए इस तरीके से आप इसमें माइका में भी बना सकते हैं ये glossy surface होता है इस तरीके से देखिए कितना बढ़िया लग रहा है अब इसको इसके बाद frame भी कर सकते हैं तो ये dry होने के लिए कम से कम 10 hours से 12 hours तक लेता है तो इसको proper तरीके से dry होने दीजिए उसको frame किस तरीके से करना है तो उसमें आपको क्या-क्या चीज की जुरुत पड़ेगी तो उसमें हम cardboard का use करेंगे तो एक तो हमें चीए cardboard और एक हमें चीए mount seat ये mount seat वो होती है जो double framing में काम आती है जैसे आपने देखा होगा तो आप screen में देख सकते हैं जो इस तरह की जो frame आते हैं इसके अंदर एक mount seat लगी होती है double seat में कहीं black कहीं cream कहीं red color की होती है seat है तो उसको mount seat बोलते हैं जो अंदर से लगती है तो एक हमें mount seat चीए और एक cardboard चीए frame करने के लिए हमें ये दो चीए होगी जुरत पड़ेगी तो सबसे पहले देखिए आपको cardboard लेना है जो आपके इस frame की size से बड़ा हो देखिए कुछ इस तरह की से size कम से कम इतना extra होना चीए हम कम से कम एक inch का frame यहाँ पर बनाएंगे तो आपको measurement कर लेनी है तो सबसे पहले हम इसको measurement करेंगे जैसे देखिए 6.2 आ रहा है यहाँ पर तो हमें देखिए थोड़ा सा side से gapping हमें छोड़ नहीं है ताकि frame के अंदर यह थोड़ा सा दब सके तो 6 inch का size हम लेंगे देखिए मैंने इतना यहाँ पर छोड़ लखा है तो कम सब 1 inch का हमें frame बनाना है तो 1 inch का जैसे मैंने size लिया है तो मैं यहाँ से अंदर से कम सब इतना size लूँगा और यहाँ पर measurement लगा दूँगा यहाँ से और अंदर इतना हमें 1 inch का size लेना है इतना थोड़ा सा आपके frame के अंदर दपता है इसलिए तो यह चीज आपको दोनों side से कर लेनी है ऐसे ही आपको उपर वाली side से करना है एक inch थोड़ा सा अंदर आ जाएगा और आप यहाँ पर measurement लगा लिजे यह चीज आपको मैं थोड़ा सा अंदर इससे कर रहा हूँ अगर आपको इस तरीके से problem आए तो आप फूरा proper तरीके से measurement कर सकते हैं अब मुझे इस चीज की habit हो चुकी है तो मैं direct इस तरीके से कर ले रहा हूँ अब जितना हमने measurement लगाया है वहाँ पर आप line draw कर लिजिए अब जैसे हमने border पर line खीच लिए है अब यह अंदर का जो size है हमें यहाँ पर cutting करनी है यहाँ से आपको cutting नहीं करनी है जहां हमने जितनी gaping लीती उस जगे से हमें cutting करनी है यहाँ पर dot लगा दे रहा हूँ यहां से हमें cutting करनी है तो देखिए आपको इस तरीके से पता चल जाएगा कि आपने जो lines draw करी हैं वो इसके अंदर हैं आपने बाहर line नहीं बनाई है अंदर बनाई है इस तरीके से आप इसको check कर सकते हैं देखिए यह चीज आपको यहां से पता चल गया कि आपने जो lines draw करी हैं वो अंदर है अब इसकी हमें cutting कर लेनी है तो देखिए हमने इस तरीके से cutting कर ली है तो कुछ इस तरीके से आएगा लेकिन अभी हमने इस single cutting करी है थोड़ सा हमें इसमें thickness इसकी बढ़ानी है तो इसमें हम पहले measurement कर लेते हैं थोड़ सा जैसे यहां पे हमने attach कर लिया है तो हमें इसका bottle थोड़ सा थिक करना है तो मैं measurement कर ले रहूं थोड़ सा तो जोड़ कि अंदर की जो line आ रही है यहां पे तो इसका support मिल गया बाकी की जितनी बचरी है यहां पे हमें खुड़ सा और cardboard लगाना है और ठीक है बोटी कर लिए हमने इस तरीके से देखी cutting कर ली है जो हम इसके side में यहां पेस्ट करेंगे इस तरीके से इसको पलटके ही हमें यहां पेस्ट को इस तरीके से paste करना है लेकिन उससे पहले हमें एक काम कर लेना है जो हमने mount seat हमने आपको दिखाई थी उसका border आपको cutting कर लेना है पहले यह border जो हम cutting कर रहे है यह last में हम frame के बाहर लगाएंगे चाहें तो आप इसको red color में ही रहन सकते हैं या फिर आप इसको black frame भी बना सकते हैं बाद में आप इसकी cutting कर सकते हैं और वो इस frame के बाहर लगेगी तो यह काम था हमारा बात का है उससे पहले हमें इसमें border paste करना है प्राव में आप लाएंगे कर दो तो आप लाएंगे तुभी इस तरीके से पेस्ट रोचुका है बार में आप इसको इस तरीके से लगा सकते हैं अब हमें क्या करना है हमें टेपर लेना है बैंबू एपर हो या कोई भी पेच़र हो आप उससे कटिंग करने के बाद इस तरीके से आपको हाइड करने हैं इस तरीके से पेस्ट करने हैं साइड के और इस साइड के आप यहां पर इसको इस तरीके से पेस्ट करने है इसके देखिए मैंने ब्लॉक्स जितने थे वो सब बंद हो चुके हैं इस तरीके साब इसके सारे ब्लॉक्स बंद कर सकते हैं त ताकि वो देखे नहीं, अब मैंने मांट सीट की भी कटिंग कर ली है, इस तरीके से जब आप इसको फिट करेंगे, तो आप इस तरीके से यहां पे पेस्ट कर देंगे, यसी यह रेड कलर है, मैं इसको ब्लैक करूँगा ताकि हमारी जो पेंटिंग है, वो ज्यादा उपर को निखर के आए, इसलिए मुझे फ्रेम ब्लैक बनाना है, तो सबसे पहले आप इसमें ब्लैक कलर कर लीजे, अब इस मांट सीट को हमें इसमें पेस्ट कर देना है, अब यह पूरा तरीके से रेडी हो चुका है, अब आप इस तरीके से इसको यहाँ पे फिट कर सकते हैं, अब आपकी ग्लास पेंटिंग फ्रेम में रेडी है, बीची से देखें कुछ इस तरीके से आएगा, और फ्रेंट से आपका इस तरीके से देखें काफी किता बढ़िया लूक आया है, अब आपको हैंट करने के लिए यहाँ पे फूक लगा देना है, अब आपको हैंट आपको आपके से देखेंट झाया है, अब आपकी पेंटिंग पूरी तरीके से तियार है अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत बुलेगा थैंक यू पर वाचिंग झाल में पूला में तो सब्सक्राइब करना मत बुलेगा